गुट मॉर्निंग गाइज स्री शीवाय नमस्तु ब्याम मेरे तबेट थोड़ी ठीक नहीं थी और बती दो चले गया है अपने शॉप पर बाबु बैठा आया है और यह है आइस क्रीम पनीर पीजा पनीर पीजा आइस क्रीम ते चले देखते कैसा है यह वाव देखने में तो बहुत एमी है ना यह देखो भूख गड़ सब बैठे हैं खाने के लिए तो गाइस अभी तक हम लोग खाना नहीं खाए और घड़ी में बज रहा है पांच इनको भी नहीं भूख लगा था और फिर आभी को भूख लगा सब्गार खाना खाना और हमारे घर में चल गया है कि हमारा फैन जल गया है और हम लोगों लग रही है बहुत गर्मी लेकिन क्या किया जा इतना गंदा पुरे पुरे रूम में धुआ धुआ हो गया था गाइस तब दीनी घराब चल रहा है हम लोग का क्या कर सकते हैं तो बाबु बोरू रहा था मैंने का थोड़ा सा क्रिकेट खेल लो तो महले के बच्चे साथ एक रिया दिदी है अपने दिया दिदी के साथ बैट के क्रिकेट खेलने लेगा क्योंकि उसका तबयत नहीं ठीक था मैं सोचे थोड़ा खेले वह लेगा थोड़ा सा मन वह हो जाएगा बहुत उदास था बाबु मेरा एक बैक उसके तब बैट को पता नहीं क्या हो गया और इसके पेट में काफी दर्द हो रहा था गाइस और फिर उसने उल्टी भी की थी तो इससी वज़ा सुबह में थोड़ा सा उल्टी किया था तो मैंने का थोड़ा सा खेल ओल लेगा और फिर मैंने उसको थोड़ा खाना खिला दिया पानी पिलाने के बाद इसने इतनी जादी उल्टी कर दी फिर ये सूस्त हो गया फिर इसको जहराने के लिए एक लोग को बुलाएं महले में रहती है वो जहारती है तो यह देखे मैं बाबू को गोद में लेकर जहरा रही थी तो गाइज मेरे खर का पंखा तो आपको पताय थे आपको यह जल गया है और हम लोग को हो रही थी गर्मी क्योंकि हम लोग का उपर रहे चछत पे बहुत ज्यादा रूम में गर्मी होता है तो मेरी चाची ने मुझे पंखा दिया यह दिखे कैसे सोगी तुम लोग तो मेरा हैल्प कर दी बहुत अच्छी है तेशलिए गाइस हम लोग सोते हैं इसी के साथ ब्लॉग को खतम करते कल में ते नहीं ब्लॉग के साथ वब्लॉग को अब तक लिए गुड नाइट प्लीस आम नहीं हो तो में चरे को और हर्शी का तब्यत नहीं ठीक है तो मैंने इसको दवा पिलाए उट्टी कर दिया है फिर मैंने सुचत वड़ा नाजर जर रादय जय तो भी मैंने कर लिया है तो चलिए अब इसको भी थोड़ा सा सुलाय उलादें ठीक है बाइबाई